स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे channel S2T में। आज के शो camera Tuesday में हम बात करेंगे raw vs JPEG के बारे में। तो आइए जानते हैं। तो ये डिबेट आज इसलिए गया कि आज के दुनिया में डिजिटल camera काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। हमारी पूरी ज़िंदगी फ़ोटोज़ के इर्द गिर्द घूम रही है, चाहे वो फेसबुक हो चाहे इंस्टाग्राम हो। बेसिकली आपके लाइफ में अब फ़ोटो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया, व्हाट्सएप में भी फ़ोटो ही है। तो आप ये समझना पड़ेगा कि जो भी फ़ोटो खींचा जाता है वो डिजिटल सेंसर से खींचा जाता है, चाहे वो इतना बड़ा हो फुल फ्रेम जैसा या इतना छोटा सा जो आपके मोबाइल में लगा रहता है। लेकिन ये सारे सेंसर ब्लैक एंड वाइट होते हैं और ब्लैक एंड वाइट सेंसर से कलर फोटो निकालने के लिए आप सेंसर तो ब्लैक एंड वाइट ही रखते हो, फिर उसके ऊपर एक कलर फिल्टर लगाया जाता है जो इस तरह का होता है, जिसमें एक पिक्सल लाल होगा, एक पिक्सल हरा होगा, दूसरा पिक्सल नीला होगा। ऐसे लाल हरा नीला को मिला के डेटा निकाला जाता है। तो वो कलर फिल्टर का इंफॉर्मेशन आप जब RAW के साथ मिलाते हैं तब आपको एक कलर फोटो मिलता है। तो RAW जब जब भी आपको ये कहता है कि RAW फाइल दो हमको, तो उसका वही मतलब हो रहा है कि जो इससे निकला है सेंसर से, कम से कम छेड़छाड़ के बाद, कम से कम कंप्रेशन के बाद, मतलब एकदम सीधा सेंसर से जो आया उसे हम लोग RAW कहते हैं। और सेंसर में ये इन्फॉर्मेशन रहता है कि कौन कलर फिल्टर है, ज़रूरी नहीं कि मतलब आपको मैनुअली डिस्क्राइब करना पड़ेगा कि इसमें कौन सा कलर फिल्टर है या नहीं है। फिर ये समझिए कि ठीक है, ये तो बहुत बड़ा बड़ा फाइल दे देता है RAW, और आप समझ सकते हैं ब्लैक एंड वाइट फोटो किसी को आप दिखा नहीं देखना चाहता है कोई, तो इसीलिए एक JPEG format है जिसको कहा जाता है जॉइंट पिक्चर एक्सपर्ट ग्रुप। बस जब काफ़ी लोग कंपनी आके साथ में इस फॉर्मेट को बनाई जिसको हर कोई एक्सेप्ट कर लिया। ये फॉर्मेट में काफ़ी फ़ायदा है लेकिन नुकसान भी है। तो इस फॉर्मेट को समझिए एंड प्रोडक्ट है। जैसे भी आप कोई फ़ोटो खींचते हैं तो आपके पास एक नेगेटिव निकलता है, नेगेटिव को आप डेवलप कराते हो, डेवलप कराने के बाद उसको आप ये करते हो, मतलब एक्सपोज करवाते हो एक बड़े कागज़ पे। उसके बाद इतना तिगड़म करने के बाद जो फाइनल फोटो आता है एंड में तो वही है ना, आपके नेगेटिव में बहुत इन्फॉर्मेशन था, लेकिन जो अगर आप प्रिंट निकाले एंड में तो आप वही सबको दिखाओगे। इसीलिए वैसे ही समझिए वो जो एंड वाला फॉर्मेट होता है वही है JPEG. तो आपके व्हाट्सएप में जो फोटो जा रहा है वो RAW नहीं है, camera RAW हमेशा खींचता है, लेकिन प्रोसेसर उसको मतलब प्रोसेस करके JPEG में बदल देता है, ताकि JPEG छोटा है, आसानी से इधर उधर जा सकता है। तो RAW के बारे में हम लोग ये समझते हैं कि आपको जैसे मैंने बताया वो सीधा ऐसे समझिए डिजिटल नेगेटिव जैसा ही है, और इसमें मतलब जो सेंसर आपका डेटा दे रहा है इसमें कम से कम छेड़छाड़ की जाती है। ऐसा नहीं है कि कोई छेड़छाड़ नहीं होता, ये आप मत सोचिए कि जो सेंसर से निकल रहा है वो सीधा दिया जाता है, वो सिर्फ साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट के लिए किया जाता है, जनरली कंज्यूमर इंस्ट्रूमेंट पे वैसा नहीं किया जाता है। तो आपको थोड़ा सा कंप्रेशन तो उसमें भी होता है, लेकिन उससे फ़र्क नहीं पड़ता। मतलब आप अच्छे हाई एंड DSLR में आप तो देखेंगे कि आराम से मिल जाएगा 14 बिट RAW, 12 bit RAW. तो ये सब जो बिट RAW बोला जा रहा है वो इसलिए कंप्रेशन देते हैं कि आप 12 बिट RAW और 14 बिट RAW के बीच में अंतर आप बता नहीं पाओगे, लेकिन आपका फाइल साइज तो बड़ा हो गया। तो आप चूज़ करो, मान लीजिए आपका camera स्किल अच्छा है, आप अच्छे से फोकस कर पाते हैं, आप अच्छे से एक्सपोज कर पाते हैं, अच्छे से वाइट बैलेंस सेट कर लेते हैं, तो आपको RAW का उतना ज़रूरत है नहीं कि मतलब आपको RAW में लोग इसीलिए लेते हैं कि छेड़छाड़ कर सकें। लेकिन अगर आपका फोटो मतलब camera में ही जो एक्सपोज हो रहा है वही अच्छा हो रहा है तो आपको ज़्यादा छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो प्रोफेशनल फोटोग्राफर कई बार 14 बिट RAW की जगह सिर्फ 12 बिट यूज़ करते हैं। हाँ, लेकिन कोई चैलेंजिंग सिचुएशन जहाँ बात बात पे लाइट चेंज हो रहा है या बहुत सारा कलरफुल सिनेरियो है, तो वो लोग शायद 14 बिट पे शूट करेंगे ताकि उससे मतलब थोड़ा बेनिफिट रहे कि मान लीजिए आप मिस भी कर दिए तो अपने कंप्यूटर में थोड़ा सा ज़्यादा रूम रहेगा छेड़छाड़ करने के लिए। इसलिए ये समझिए कि RAW में कम से कम छेड़छाड़ किया जाता है और लगभग ना के बराबर कंप्रेशन होता है। फिर ये समझिए कि जैसे आप लोगों को, पुराने लोगों को याद होगा कि इसको डेवलप करने के लिए एक्चुअली एक केमिकल के बाथ में डाला जाता था, तो हर बात के हिसाब से अलग अलग में जाता था। मतलब ऐसा नहीं था कि आप एक ही नेगेटिव एक में डालिएगा तो आपको लाल आएगा, दूसरे में डालिएगा पीला आएगा, लेकिन कलर का शेड बदल जाता था। मतलब एक में लाल बहुत गाढ़ा एकदम स्ट्रांग लाल आता था, किसी किसी में ऐसा होता था कि थोड़ा सा नीला जो है थोड़ा ब्राइट हो रहा है। तो ये सब मिला के मतलब आप ये समझिए कि आप कोई कोई जो स्टूडियो है वो अलग अलग आउटपुट देता था। तो वैसा ही RAW में भी होता है। तो RAW को डेवलप करने के लिए ये सारे सॉफ्टवेयर हैं। सबसे पहले आपको तो पता ही होगा एडोबी lightroom के बारे में, वो एक तरीके से प्रोसेस करता है। फिर एक है लाइट जोन, ये फ्री सॉफ्टवेयर है, आप इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर डार्क टेबल है, ये फ्री सॉफ्टवेयर है। एक है कैप्चर वन, ये प्रोफेशनल सॉफ्टवेयर है, मतलब lightroom के अगर आसपास भी कोई आता है प्रोफेशनल लेवल पे तो वही आता है। तो और ये सब में एक ही RAW, आप मतलब कॉपी पेस्ट करके एक ही RAW सब में डाल दीजिए, आपको एकदम ज़मीन आसमान का अंतर आ जाएगा। ऐसा नहीं है कि लाल पीला हो जाएगा, काला नीला हो जाएगा, लेकिन एक अलग शेडिंग आएगी। तो इसीलिए मैं कहूँगा कि आप ट्राई कीजिए, खास करके ये दो, क्योंकि ये दोनों फ्री है, तो आप ट्राई करके देखिए, शायद आपको एक का कलर रेंडिशन अच्छा लगे, क्योंकि lightroom ठीक है, लेकिन आपको क्रैक करने में या उसको खरीदने में बहुत दिमाग ख़राब हो रहा है, तो आप ये सब ट्राई कर सकते हैं। इसलिए ऐसा मान के मत चलिए कि lightroom से ही पूरी दुनिया शुरू हो रही है, lightroom से ही पूरी दुनिया ख़त्म हो रही है। तो इसीलिए RAW को जैसे आप छेड़छाड़ करेंगे उसके हिसाब से उसकी आउटपुट निकलेगी। फिर हम लोग आते हैं तो RAW में अगर ऐसा फ़ायदा है तो JPEG क्यों इस्तेमाल करते हैं आप? तो JPEG हम लोग क्यों बात करते हैं, तो JPEG के बारे में आप ये समझिए कि JPEG जो है, JPEG and में आपका व्हाट्सएप JPEG ही लेता है, फेसबुक व्हाट्सएप मतलब फेसबुक हो चाहे इंस्टाग्राम हो, ये सब एंड में तो आपका JPEG ही ले रहा है। आप कितना भी तिगड़म लगाइए है तो JPEG ही। तो इसीलिए इसको फाइनल कहा जाता है। JPEG है आपका फाइनल जो मिलेगा। जैसे कि आप नेगेटिव में कुछ भी हो, आप उसको प्रिंट करके जब मतलब आपके पास एक्चुअली डेवलप करके आ जाता है फोटो, तो उसमें आप छेड़छाड़ नहीं कर सकते ना, ये है आपका फाइनल। तो ऐसे ही डिजिटल में भी RAW को एक्सपेक्ट नहीं किया जाता, मतलब कोई camera मैन्युफैक्चर हो या कोई आर्टिस्ट हो, वो नहीं एक्सपेक्ट करता कि RAW आपको दे, वो RAW अपने लिए रखा है कि हम RAW ले लेते हैं, उसमें छेड़छाड़ कर देते हैं, उसके बाद हम आपको फाइल देंगे। तो रॉ इसलिए ये मत समझिए कि कभी ऐसा बनाया ही नहीं जाता है रॉ की रॉ आपके पास आए, रॉ का वो काम नहीं है। रॉ का काम बस ये है कि फोटोग्राफर को थोड़ा सा कंफर्टेबल एक वर्किंग एरिया दे दे, जिसमें कि अरे थोड़ा सा इसका वाइट बैलेंस अगर ऐसा होता तो मज़ा आ जाता, चलो चेंज कर लो, अरे थोड़ा सा मतलब इसमें एक्सपोजर थोड़ा सा कम कर दे तो मस्त एकदम हो जाएगा, चलो वो कर लो। इसलिए ये समझिए कि ये सब करने के बाद एंड में आप रॉ से जेपेग ही निकालेंगे, एंड में आपका जेपेग ही जाता है पूरी दुनिया में। लेकिन जेपेग कहाँ से आप निकाल रहे हैं ये फ़र्क पड़ता है। जैसे camera का जो जेपेग है वो एक कंप्यूटर बना रहा है, वो मतलब एक एल्गोरिदम पे, आपको अगर पसंद आ गया बहुत अच्छी बात है, नहीं पसंद आया आप कुछ कर नहीं सकते। लेकिन जैसे आप रॉ camera से शूट किए उसको आप अपने लाइटरूम में लाए तो आप टाइम दे के अच्छे से कि हाँ मेरे को इस तरह का थोड़ा ट्वीक करना है, मेरे को यार थोड़ा लाल कलर थोड़ा सा बढ़ाना है, मुझे थोड़ा नीला थोड़ा ठंडा कर देना, कुछ ज़्यादा नीला लग रहा है, मतलब आप समझ सकते हैं, आप कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन आप लाइटरूम से भी एंड में जेपेग ही निकालिएगा, और आप वहाँ से अगर जेपेग निकालते हैं तो आप पूरा कंट्रोल कर सकते हैं कितना क्वालिटी का आएगा, आपको लॉसलेस वेरी लो कंप्रेशन का जेपेग आउटपुट मिल जाएगा। हाँ, उसको आप जैसे जैसे शेयर करते जाइए, जैसे कोई फेसबुक में डाला तो फेसबुक आपका फाइल तो जेपेग लेगा लेकिन उसको कंप्रेस कर देगा, ऐसा नहीं कि वो 8 MB का जेपेग लिया तो 8 MB का दूसरे तरफ भेजेगा, लेगा, और उसमें ऑप्शन दे देता होगा, आप देखते होंगे फेसबुक पे अपलोड करते हैं तो शो ओरिजिनल साइज, तो उसमें जब अगर कोई वो बंदा वो क्लिक करता है रिसीवर एंड में कि शो ओरिजिनल, तब उसको वो 8 MB का फाइल देगा। जनरली वो 8 MB का लेके उसको 2 MB का कर देगा, साइज सेम रहेगा, डिटेल भी सेम है, बस क्वालिटी थोड़ी कम हो जाती है। तो एंड में हमेशा जेपेग ही आता है पब्लिक के पास। तो ये समझिए कि जेपेग जब बन गया, अच्छा से आपने बना लिया जेपेग, तो उसमें इंप्रूवमेंट का जो रूम होता है, कितना छेड़छाड़ कर सकते हैं। मान लीजिए आपके camera से आपने लिया फोटो और आपका लग रहा है यार थोड़ा सा ओवर एक्सपोज हो गया, थोड़ा सा कम कर देते हैं, जेपेग में उतना अच्छे से आप नहीं कर पाएंगे। ऐसा नहीं है कि रॉ में आप दिन रात का अंतर कर देंगे, ये मत सोच के घुस जाइएगा कि हाँ अरे हम रॉ खुद कर लें, एक्सपोजर का हमको कोई लेना देना नहीं है। अगर ओवर एक्सपोज वो रॉ में है तो जेपेग में भी होगा, बस रॉ में रिकवर करने का ज़्यादा चांस रहता है। मतलब समझिए गाड़ी आपको थोड़ा सा ज़्यादा लीनियंसी मिल जाती है। तो रॉ को आप इसलिए शूट कीजिए कि आर्टिस्टिक रीजन से, आप इसलिए मत शूट कीजिए कि गलती हमने कर दिया रॉ शूट करने में, ये मतलब camera शूट करने में, और हम रॉ में सब सुधार लेंगे। थोड़ी मोड़ी गलती सुधार सकते हैं, खास करके वाइट बैलेंस आप आराम से सुधार सकते हैं, लेकिन बाकी चीज़ नहीं सुधरेगा। तो ये समझ लीजिए जेपेग में इंप्रूवमेंट का जगह नहीं होता उतना। लेकिन इसका फ़ायदा भी है कि साइज़ बहुत छोटा होता है। मतलब बताया एक आपका रॉ फाइल 24 मेगापिक्सल का रॉ फाइल आराम से 30 से 50 MB तक हो सकता है, जेपेग बेयरली 10 MB का होगा। तो हम आते हैं रॉ वर्सेस जेपेग। तो आप ये समझिए कि कोई भी एक फॉर्मेट सब चीज़ नहीं सॉल्व कर सकता है, तो आपको ये समझना होगा कि क्या क्या चीज़ आपको बैलेंस करना है, ताकि आप खुद डिसीजन लें कि क्या मुझे रॉ में शूट करना चाहिए या जेपेग में शूट करना चाहिए।
तो सबसे पहला साइज़, आपका मेमोरी कार्ड कितना बड़ा। मान लीजिए आप DSLR तो खरीद लिए, एकदम भयानक सा DSLR खरीदिए, लेकिन वही 8 MB का, ये मतलब 8 GB का आप कार्ड लेके बैठे हुए हैं, आप रॉ शूट करना शुरू किए तो 100 फोटो में ही वो खत्म हो जाएगा। तो इसीलिए पहले आप सबसे पहले साइज़ देखिए। और साइज़ ऐसा नहीं कि सिर्फ मेमोरी कार्ड में देखें, आप ये भी देखिए कि आपके क्या कंप्यूटर में उतना खाली जगह है कि पिक्चर ही भरा हुआ है कि आपके हार्ड डिस्क में जगह ही नहीं है। तो प्लीज़ ध्यान दीजिए कि साइज़ फ़र्क पड़ता है कि आप रॉ खींच रहे हैं, आप उसको चाहोगे कि रखे रहें अपने पास, कि मान लो कल को अगर अच्छे से एक्सपीरियंस हो गया या कोई फोटो को दोबारा मन नहीं खुश हुआ, दोबारा बैठ के डेवलप करने का कोशिश की, इसलिए रॉ को डिलीट नहीं किया जाता है। तो आप साइज़ देखिए। फिर ये होता है कि शूट कर रहे हैं, जिस टाइम आप शटर खींचा टट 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 कर रहे हैं, उसमें एक स्पीड कितना आता है। JPEG में ज़्यादा स्पीड मिलता है क्योंकि प्रोसेस हो चुका रहता है और फाइल छोटी रहती है, तो कार्ड में उसको राइट करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, तो फट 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 करके आपका शूट करें। जैसे अगर मैं ये कैनन 800D में अगर JPEG में शूट करता हूँ, JPEG only में, JPEG large में इसमें कोई बफर ही नहीं है, मतलब जब तक कार्ड फुल नहीं होता मैं शटर खोल के रख सकता, तब तक तक खींचता रहेगा। लेकिन रॉ प्लस JPEG करता हूँ तो स्पीड कम हो जाता है, सिर्फ रॉ करता हूँ तो थोड़ा स्पीड ज़्यादा मिलता है, लेकिन मतलब मैं रॉ प्लस JPEG में जनरली शूट करना चाहता रहता हूँ। तो आपको स्पीड देखना पड़ेगा, पहले साइज़ देखिए फिर स्पीड देखिए। जैसे आप मान लीजिए स्पोर्ट्स Photography कर रहे हैं बार बार, आप एक दो बार शूट कीजिए ताकि एकदम एक्सपोजर को, वाइट बैलेंस को, ये सबको एकदम ठीक ठाक कर लिए, उसके बाद आप JPEG में शूट कीजिए ताकि आपको, क्योंकि JPEG में शूट करने से लगभग हर camera आपको ज़्यादा बर्स्ट स्पीड देगा, तो बर्स्ट स्पीड लेने से फ़ायदा ये हो जाएगा कि आप ज़्यादा शॉट ले पाएंगे, तो ज़्यादा शॉट में ज़्यादा चांसेस होगा कि कोई शॉट एकदम परफेक्ट हो, तो इसीलिए स्पीड भी आपको देखना पड़ेगा। फिर ये आता कि अरे वो सब तो कर लिए, लेकिन एंड में जो लोग कहते हैं ना पैसा ही समय ही पैसा है, तो टाइम के बारे में आपको सोचना पड़ेगा। टाइम के बारे में आप ऐसा सोचिए कि जैसे मैंने अभी रिसेंटली एक फेस्टिवल में अपने रिश्तेदारों का Photography किया, तो करीब 200 फोटो लिया, मुझे करीब 4.5 घंटे लग गए उस फोटो को प्रोसेस करने में। एक फ़ोटो नहीं, मतलब 200 फोटो थे, और मतलब फ़ोटो डिलीट कर रहा हूँ, क्रॉप कर रहा हूँ, कलर वाइट बैलेंस चेंज कर रहा हूँ, थोड़ा सा सैचुरेशन ह्यू ये सब एडजस्ट कर रहा हूँ, तो टाइम लगता है। कि आपके पास उतना टाइम है? अगर आप हॉबी के लिए कर रहे हैं शायद आप फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे ये करने में। इसीलिए इस बात पर ज़रूर ध्यान दीजिए कि ऐसा नहीं है कि आँख मूंद करके आपको जो करना है करिए। तो आप ये तीनों चीज़ को बैलेंस कीजिए, अपने हिसाब से आप डिसाइड कीजिए कि आपको क्या चाहिए, रॉ या JPEG. तो उम्मीद करता हूँ कि इस जानकारी से आपको लाभ हुआ हो। अगर ऐसा है तो लाइक कर दीजिए, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। आप कमेंट लिखिए कि अगले episode में आप क्या देखना चाहेंगे। मैं कहूँगा कि आप अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करें, सब्सक्राइब कर दीजिए तो मेरा बहुत भला हो जाएगा। और अगर आप फ्री हैं तो घंटी बजा दीजिए। आपने मेरा वीडियो देखा, ये जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।